तो के अलो फ्रेंड किसी वह आप सब में विसी और आप देख रहें बोंग टो इन्वेस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम नेक्स्ट विक के जो हमारे स्विंग ट्रेडिंग के लिए स्टोक है उसके बारे में बात करने वाले तो देखते कौन से वो चार्श टोक है ज उसे जरूर दबा दिजिए जिसको आपको हमारे नौटिफेक्शन सबसे पहले मिल जाए तो इस लिस्ट में जो हमारा पहला स्टोक है वो है आईसी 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 बैंक अभी इसको मैंने क्यों लिया तो आप देख रहो यह वन अवर्स का चार्ट अभी यह डाउं ट्रें लेकर फिर से एक अफसेड मुमिंट आपको देखने को मिले नौडाउट आपका जो बैंकिंग सेक्टर है वो अभी डाउन है लेकिन आपको प्रोपर देखना पड़ेगा कि यह सपोर्ट के पास यह सपोर्ट लेना कि कोई ट्राई कर रहा है या इसको ब्रेकिंग करके नी ने दो उसके अपर चला जाए बाद में आप एंट्री ले सकते हो तो यह जो हमारा पहला स्टोक था वो अभी सपोर्ट के पास है और वान आवर्स पर एक वेज जैसा पेटन भी बना रहा है तो इसलिए हम इसको लेके जा रहा है अगर यह इन फ्यूचर कोई बुलिस साइ nisabbt après जा रहा है उपर आपको यह रजिस्टन स्पेस करने को मिल रहा है एक बार इदर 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 बार किये अब यह है नीचे जाने का साइन देता है अगर यह नीचे जाके फीर से अपर जाता है फिर भी आप एंट्री ले सकते हो या तो क्या है कि थोड़े लिए जब इ प्रयाइंगल पेटन देखने को मिला अगर इसका पुरपर तरीके से ब्रेकाउट हो जाता है तो आप इसमें ये सकते हो बाइस साड़ी के लिए इसके बाद का जो हुम आर श्टोक ए उसको हम देख लेते तो इधर एक channel बना दिए, अगर ये channel का proper तरीके से breakout कर देता है, तब हम इसमें entry लेगे, मेरा view personally downside है, अगर ये downside proper breakout दे दे तो आप इसमें downside के लिए entry ले सकते हो, लेकिन ये upside भी breakout दे सकता है, लेकिन अगर आपका view दोनो side है, मतलब किसी भी side breakout दे सकता है, येसा है, तो आपक आपसे risk reward ratio, stop loss उसपे work करके entry ले सकते हो, मेरा personal view इसमें downside है, in simple में जब ये downside breakout देगा, तब ही में sell करूँगा, मैं buy side इसमें कोई interest नहीं रखने वाला, तो इसमें जब मेरे को proper downside entry मिल जाएगी, तब ही में इसमें अपनी entry लूँगा, sell side, अपना-पना view होता है, आप अपन इसके बाद का जो हमारा stock है, उसको देख लेते, उसके बाद का जो हमारा आखरी stock है, वो है conqueror, अभी इसको में ने क्यो लिया, तो आप देखरो, हाल फिलाल क्या आए कि ये एक channel में फसा हुआ है, मतलब है consolidated zone में है, तो और दूसरी बात, क्ये क्या है कि इसमें एक rising support line में draw किये, उसका भी अभी हाल फिलाल breakout हो चुका है, लेकिन proper breakout हम नहीं मानेंगे, इसलिए में ने क्या किया, एक channel को proper तरह के से ये breakout करके नीचे चला जाता है, तब भी हम इसमें मानेंगे कि awareness इसमें आ सकते हैं, तो हम wait करेंगे इसका, अगर ये channel का proper downside breakout दे देता है, तब हम sell क के लिए जाएंगे, upset भी breakout दे सकता है, क्योंकि ये support के पास होता है, एक fake breakout के बाद, एक अच्छी सी upside ये downside देखने को मिलते हैं, तो इसमें आपको upset भी मौका मिल सकता है, बाइंग के लिए, तो अब देखिए, ये channel proper तरह के से breakout दे, उसके बाद अपनी entry बना सकते हो, तो अगर आपका risk reward ratio सही है, तो बाद में इसमें entry लिजिए, in simple में कहना ये चाहता हूँ, आप अपनी पहले analysis कीजिए, अगर उस पे कुछ सही लग रहा है, तो बाद में आप इसमें enter होई है, तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो, तो प्लीज जा